आज की वीडियो का श्रेय जाता है श्रीमान बापी चटर्जी के इस कमेंट को। श्रीमान चटर्जी, आपके कमेंट के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप सभी लोग Reliance Nippon life insurance company limited के निश्चित भविष्य प्लान की जानकारी को समझना चाहते हो उदाहरण के साथ, तो आज की वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक करें, आपको इस प्लान की वीडियो का लिंक मिल जाएगा, जिससे आपका समय बचेगा। आप जानते हैं कि हम हर एक वीडियो आप ही के सुझाव और प्रश्नों के अनुसार निरंतर लेकर के आते हैं, इसलिए आप हमारे साथ जुड़े रहें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहें हमारे साथ और कमेंट सेक्शन में बताएं कि आप अगली वीडियो किस प्लान से संबंधित चाहते हैं। हेलो एवरीवन, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं YouTheReal, मैं हूं आपका अपना निजी सलाहकार AmitRajSharma। चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं जानकारी Reliance Nippon life insurance company limited के lifelong saving plan से संबंधित जानकारी को। यह प्लान एक non linked participating individual saving life insurance plan है, अर्थात आप जो प्रीमियम यहाँ पे इंश्योरेंस कंपनी को पे करेंगे, इंश्योरेंस कंपनी उस प्रीमियम को डायरेक्टली इक्विटी या स्टॉक्स में इन्वेस्ट नहीं करेगी, तो आपके प्रीमियम के ऊपर आपको जोखिम यहाँ पे नहीं होगा। अब पार्टिसिपेटिंग है, इसका मतलब है कि पॉलिसी टर्म के दौरान इंश्योरेंस कंपनी ने अगर बोनस अनाउंस किया तो आपको गारंटेड रूप से फिर वो पे किया जाएगा। इसी के साथ प्लान में गारंटेड एडिशन भी मिलेगा, जिससे कि जो सेविंग टर्म यहाँ पे यूज हुई है वो यहाँ पे जस्टिफाई हो जाती है। अब ये जो गारंटेड एडिशन होता है, इसके साथ में अगर टर्मिनल बोनस अनाउंस हुआ तो वो भी आपको मिल जाता है मैच्योरिटी पे, क्योंकि Life Insurance plan है, इसलिए पॉलिसी टर्म के दौरान आपका जीवन बीमा बना रहता है जो आपके नॉमिनी को दिया जाता है अगर अनवांटेड इवेंट होता है तो। आइए अब हम जानते हैं प्लान की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। वीडियो को फुल स्क्रीन पे करते हैं, हाई रेजोल्यूशन पे देखते हैं तो हमें पता चलता है कि प्लान लेने की जो मिनिमम आयु है वो है सात साल, यानी कि सात साल के बच्चे के लिए आप ये प्लान ले सकते हैं। अधिकतम पचपन साल तक के वयस्क व्यक्ति ये प्लान ले पाएंगे। मैच्योरिटी एज का लिमिट है बाईस साल से लेकर के सत्तर साल। मिनिमम जो बेस सम अश्योर्ड का लिमिट है वो है अस्सी हजार रुपए का। अधिकतम सम अश्योर्ड डिपेंड करता है कंपनी के ऊपर कि आपको कितना देती है, कितना अलाउ करती है आपकी एलिजिबिलिटी के अनुसार। सालाना मिनिमम प्रीमियम का जो लिमिट है वो है बारह हजार रुपए का। मैक्सिमम डिपेंड करता है प्रीमियम सम अश्योर्ड के अकॉर्डिंग। बात आती है पॉलिसी टर्म की, तो पॉलिसी टर्म आपको इसमें पंद्रह से तीस साल तक का आपको मिल जाता है। मिनिमम पंद्रह साल का है, मैक्सिमम तीस साल तक का आपको मिल रहा है। अब बात आती है प्रीमियम पेमेंट टर्म की, दो ऑप्शन है, रेगुलर पे अगर आयु सात साल से लेके पचास साल तक की है तो पंद्रह से तीस साल तक का आपको मिल जाएगा रेगुलर प्रीमियम पेमेंट टर्म का ऑप्शन। इससे ज्यादा अगर आयु है तो रेगुलर प्रीमियम पेमेंट टर्म का ऑप्शन नहीं मिलेगा। फिर आपको मिलेगा लिमिटेड पे का। लिमिटेड पे में आपको दस साल का प्रीमियम पेमेंट टर्म मिल जाता है। रेगुलर पे से आशा होता है कि जितने साल का पॉलिसी टर्म आप ले रहे हैं उतने साल आप लगातार प्रीमियम पे करेंगे। ठीक है जी। प्लान में दो अलग-अलग वेरिएंट है, ज्यादा डिफरेंस दोनों में है नहीं। पहला है स्टैंडर्ड, जिसमें कि आपका जो लाइफ कवर है वो सिर्फ और सिर्फ पॉलिसी टर्म के लिए वैलिड होता है, मैच्योरिटी पे मैच्योरिटी बेनिफिट मिल जाते हैं, पॉलिसी बंद हो जाती है। फिर दूसरा है एक्सटेंडेड कवर। इसमें क्या होगा, अगर आप मैच्योरिटी तक सर्वाइव करेंगे तो मैच्योरिटी बेनिफिट मिल जाएगा और उसके बाद में भी आपका लाइफ कवर बना रहेगा, यानी कि डेथ बेनिफिट उसके बाद भी पेबल होंगे। किस तरीके से होंगे समझने के लिए हम यहाँ पे Reliance Nippon life insurance company limited के lifelong saving plan के मेन बेनिफिट्स को समझने के लिए उदाहरण ले लेते हैं। मान लेते हैं श्रीमान ए हैं जिनकी आयु 30 साल की है, उन्होंने प्लान ऑप्शन लिया स्टैंडर्ड और पॉलिसी टर्म यहाँ पे लिया 20 साल का। वो यहाँ पे लिमिटेड प्रीमियम पेमेंट टर्म का ऑप्शन ले रहे हैं, यानी कि प्रीमियम पेमेंट टर्म 10 साल रुपए 10 साल का ले रहे हैं और ऐसे में जो प्रीमियम रेट होगा वो नौ दशमलव तीन शून्य एक प्रतिशत का हो जाएगा, जो कि बेस सम अश्योर्ड पे लागू होगा। तो बेस सम अश्योर्ड लिया 10 लाख रुपए का, तो सालाना बेस प्रीमियम हो गया यहाँ पे तिरानवे हजार दस रुपए का। ठीक है जी। अब सबसे पहला बेनिफिट क्या होगा यहाँ पे, वो है गारंटीड एडिशन। गारंटीड एडिशन मिलता है पॉलिसी के पहले पांच साल लगातार, जो कि बेस सम अश्योर्ड का चार प्रतिशत होता है। ये आपको मिलता नहीं है, ये आपको मैच्योरिटी पे या डेथ बेनिफिट पे ही मेबल होता है, यानी कि पॉलिसी टर्म के दौरान ये इकट्ठा होता रहता है। तो 10 लाख रुपए का आप चार प्रतिशत निकालेंगे, फिर उसमें आप पांच का गुणा कर देंगे तो 2 लाख रुपए का गारंटीड एडिशन यहाँ पे हो जाता है, जिसे आप अक्योर्ड गारंटीड एडिशन कहते हैं। प्लान में जो सिंपल रिवर्सनरी बोनस का रेट है वो है साढ़े तीन प्रतिशत का। सिंपल रिवर्सनरी बोनस रेट आपको पॉलिसी के छठे साल से लेकर के पॉलिसी टर्म के अंत तक मिल सकता है। तो ऐसे में सिंपल रिवर्सनरी बोनस पीरियड हो जाएगा हमारे यहाँ पे पंद्रह साल का, क्योंकि पांच साल क्या मिला गारंटीड एडिशन, उसके बाद से मिलना शुरू हुआ सिंपल रिवर्सनरी बोनस। इसकी भी कैलकुलेशन बेस सम अश्योर्ड पे की जा रही है। दस लाख का साढ़े तीन प्रतिशत निकाला, पंद्रह का हमने उसमें गुणा कर दिया, तो हर साल पैंतीस हजार रुपए की दर से हम जो मान रहे हैं उसके अनुसार पांच लाख पच्चीस हजार रुपए का वेस्ट सिंपल रिवर्सनरी बोनस यहाँ पे हो गया, राइट। प्लान में जो मैच्योरिटी बेनिफिट है दोनों ही प्लान ऑप्शन के साथ वो है sum assured on maturity, wastage simple reversionary bonus और टर्मिनल बोनस। अब जो सम अश्योर्ड ऑन मैच्योरिटी है उसका मतलब है कि जो आपने बेस सम अश्योर्ड लिया है, हमने लिया दस लाख रुपए का, और जो गारंटीड एडिशन का अमाउंट होगा पांच साल का वो जोड़ दिया जाएगा। तो हमारे एग्जाम्पल के अनुसार सम अश्योर्ड ऑन मैच्योरिटी हमारा बारह लाख रुपए का बैठा। हमारे एग्जाम्पल के अनुसार जो टर्मिनल बोनस का जो रेट अप्लाई हो रहा है वो सवा छह प्रतिशत का हो रहा है और इस प्लान में टर्मिनल बोनस का रेट मल्टीप्लाई कर दिया जाता है जितना भी बोनस इकट्ठा हुआ है, जो कि सिंपल रिवर्सनरी बोनस है। तो ऐसे में टर्मिनल बोनस हो जाता है बत्तीस हजार आठ सौ बारह रुपए पचास पैसे, राइट, क्योंकि सवा पांच लाख रुपए का सवा छह प्रतिशत निकाला। तो हमारा मैच्योरिटी बेनिफिट क्या होगा, सम अश्योर्ड ऑन मैच्योरिटी जो कि बारह लाख रुपए का है, वेस्टेज सिंपल रिवर्सनरी बोनस जो कि सवा पांच लाख रुपए का है, और बत्तीस हजार आठ सौ बारह रुपए पचास पैसे का हो गया टर्मिनल बोनस। तो सत्रह लाख सत्तावन हजार आठ सौ बारह रुपए पचास पैसे का हमारा यहाँ पे मैच्योरिटी बेनिफिट हो जाता है। जब आप बोनस फैक्टर की पीडीएफ चेक करेंगे जो कि आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, तो यहाँ पे साफ लिखा है कि टर्मिनल बोनस की कैलकुलेशन की जा रही है अक्योर्ड सिंपल रिवर्सनरी बोनस पे, उसका एक निश्चित प्रतिशत है। अगर मृत्यु पॉलिसी के नौ साल बाद हो रही है तो टर्मिनल बोनस का रेट पांच प्रतिशत अप्लाई हो रहा है। अगर मैच्योरिटी हो रही है तो इसका मतलब दसवां साल भी कंप्लीट हो जाएगा, तो ऐसे में सवा छह प्रतिशत का हमारा टर्मिनल बोनस अप्लाई हो रहा है।
हमने माना कि श्रीमान ए की मृत्यु पॉलिसी के 10 साल बाद हो गई, तो ऐसे में सम अश्योर्ड ऑन डेथ हम निकालेंगे। सम अश्योर्ड ऑन डेथ निकालने के लिए सम अश्योर्ड ऑन मैच्योरिटी जो कि हमारे एग्जाम्पल के अनुसार 12 लाख रुपए का, उसका कंपैरिजन किया जाएगा बेस सम अश्योर्ड से, फिर उसका कंपैरिजन किया जाएगा जो सालाना बेस प्रीमियम है उसका 11 गुना निकाल लेंगे, राइट। तो तीनों का कंपैरिजन कर लेंगे तो यहाँ पे सम अश्योर्ड ऑन मैच्योरिटी ही ज्यादा होगा, यानी कि सम अश्योर्ड ऑन डेथ हो गया 12 लाख रुपए का, ठीक है जी। डेथ बेनिफिट क्या कहता है प्लान में, दोनों ही ऑप्शन के साथ में अगर पॉलिसी टर्म के दौरान डेथ होती है तो sum assured on death, wastage simple reversionary bonus और टर्मिनल बोनस। अब साढ़े तीन लाख की दर से अगर हम वेस्टेज सिंपल रिवर्सनरी बोनस 10 साल का कैलकुलेट करेंगे तो साढ़े तीन लाख रुपए का आ जाएगा, और साढ़े तीन लाख कम सवा छह प्रतिशत निकालेंगे तो टर्मिनल बोनस इक्कीस हजार आठ सौ पचहत्तर रुपए का आ जाएगा, ठीक है जी। तो सम अश्योर्ड ऑन डेथ हो गया हमारे यहाँ पे 12 लाख रुपए का, वेस्टेज सिंपल रिवर्सनरी बोनस हुआ साढ़े तीन लाख रुपए का, इक्कीस हजार आठ सौ पचहत्तर का हो गया हमारे यहाँ पे टर्मिनल बोनस, तो पंद्रह लाख इकहत्तर हजार आठ सौ पचहत्तर रुपए का डेथ बेनिफिट हो गया। तो इस तरीके से मैच्योरिटी बेनिफिट और डेथ बेनिफिट की कैलकुलेशन आप करेंगे इस प्लान में। अगर कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। अब बात करते हैं एक्सटेंडेड कवर ऑप्शन के बेनिफिट की। तो देखिए मैच्योरिटी बेनिफिट तो सेम ही तरीके से कैलकुलेट किया जाएगा जैसा कि स्टैंडर्ड ऑप्शन के केस में किया जा रहा था, बिल्कुल सेम, राइट। और अगर पॉलिसी टर्म के दौरान मृत्यु हो जाती है तो फिर डेथ बेनिफिट की कैलकुलेशन भी बिल्कुल सेम ही है जैसा स्टैंडर्ड ऑप्शन में हमने करी, उदाहरण के साथ में कोई चेंज हमें देखने के लिए नहीं मिलता। अब मान लीजिए एक्सटेंडेड कवर ऑप्शन आपने लिया और मैच्योरिटी तक सर्वाइव कर गए, आपने मैच्योरिटी बेनिफिट ले लिया, ठीक है, उसके बाद में डेथ हो गई, यानी कि पॉलिसी टर्म जो आपने मान लीजिए 20 साल का लिया और उसके बाद अगर डेथ होगी तो क्या होगा, फिर नॉमिनी को दिया जाएगा यहाँ पे क्लेम। क्लेम अमाउंट क्या होगा, बेस सम अश्योर्ड का कंपैरिजन किया जाएगा till the date of death तक जितना बेस प्रीमियम पे किया गया उसका 105% निकाल के, दोनों में से जो भी ज्यादा होगा वो नॉमिनी को दे दिया जाएगा। तो इस तरीके से एक्सटेंडेड कवर में आप होल लाइफ कवर तक मिल जाता है, यानी कि एक्सटेंडेड कवर ऑप्शन में आपको होल लाइफ कवर मिल जाता है, ठीक है। आई होप ये चीज आपको क्लियर होगी। अब हम अगले भाग में सरेंडर वैल्यू और रिड्यूस पेड अप पॉलिसी के बेनिफिट के बारे में बात करेंगे अगर आप चाहेंगे तो। अगर आपको जानकारी क्लियर है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहें हमारे साथ। और एक चीज खुद भी समझें, दूसरों को भी समझाएं कि इंश्योरेंस एक प्रोटेक्शन है, प्रोटेक्शन कभी अधूरी नहीं लेते। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार, अपना ध्यान रखिएगा आप सभी। Thank you.